दोस्तों, वीडियो के थंबनेल से ही आपने आइडिया लगा लिया होगा भी आज की ये जो वीडियो है वो कितनी इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जिन लोगों ने अपना टाइम और पैसा खर्च करके टैली या बीजी जैसे अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को सीखा और उसके बावजूद भी उन लोगों को अच्छी कोई जॉब नहीं मिल पा रही है। यानी कि अगर हम यूं कहें भी नेशनल लेवल जैसे सो टैली बीजी सॉफ्टवेयर को सीखने के बावजूद भी जब वो किसी कंपनी में इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो उनको वहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो इसके पीछे का क्या रीज़न है, क्यों उनको बार बार रिजेक्ट कर दिया जाता है, क्यों उनको अच्छी जॉब नहीं मिल पा रही, तो यानी कि क्या ऐसी उन्होंने गलतियां करी थी जब उन्होंने शुरुआत इस अकाउंट्स फील्ड में आने के वक्त करी थी, यानी कि जब उन्होंने किसी इंस्टीट्यूट पे जाके टैली सॉफ्टवेयर या कोई भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर सीखने की शुरुआत करी थी या अकाउंटिंग से रिलेटेड कोई भी अकाउंट्स कोर्स उन्होंने किया था, तो क्या गलतियां उन्होंने वहां पर करी थी जिसका खामियाजा आज उनको भुगतना पड़ रहा है। तो दोस्तों, अगर आप भी अकाउंट्स के फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हो तो आज की इस वीडियो को आपको एंड तक कंप्लीट देखना होगा, क्योंकि इस वीडियो में आज आपको मैं वो सारी बातें बताऊंगा भी जब भी कोई नया स्टूडेंट्स अकाउंट्स फील्ड में आने की प्लानिंग करता है और जो शुरुआत में जो गलतियां कर बैठता है वो गलतियों से आपको बचना होगा, क्योंकि आप लोगों ने भी अगर वही गलतियां रिपीट कर दी जो आपसे उन लोगों ने पहले कर दी है तो आपको भी हो सकता है अच्छा खासा पैसा लगाने के बावजूद भी अंत में जब आपका कोर्स कंप्लीट होगा तो हो सकता है जब भी आप किसी कंपनी में इंटरव्यू के लिए जाओगे तो हो सकता है पछताना पड़े। तो इसलिए वक्त रहते हमें संभलना होगा और हमें किन किन बातों का ध्यान में रखना होगा जब हमें इस लाइन की शुरुआत करनी है। तो, तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, नॉलेजेबल लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और इस वीडियो को अपने उन दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना जो दोस्त आपके अकाउंट्स के फील्ड में करियर बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं। तो अगर दोस्तों आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन करना, क्योंकि हम इस चैनल पर टैली अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर और बीजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर जैसी प्रैक्टिकल वीडियो कंटिन्यू अपलोड करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। भी दोस्तों, अगर हम बात करें भी आज से सात आठ साल पहले की, या हम यूं कहें भी जीएसटी लागू होने से पहले तक भी, जब जीएसटी लागू होने से पहले की जब कोई भी अकाउंटेंट जब टेली कोर्स या कोई बीजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर करता था तो उसको तुरंत ही जॉब मिल जाती थी। क्यों मिल जाती थी? क्योंकि उस वक्त क्या था, कोई टैक्स कंप्लायंस थे वो इतने टफ नहीं थे जितने आज यानी कि 2021 में है। और उस वक्त क्या था भी लगभग सभी बिजनेस में कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग के साथ साथ मैनुअल अकाउंट्स भी मेंटेन किया जाता था, क्योंकि अगर एक तरफा अगर कोई गलती होती है, मान लीजिए कोई कंप्यूटराइज्ड सॉफ्टवेयर में कोई मिस्टेक हो जाती है अकाउंटेंट से, तो वो मैनुअल अकाउंट से क्रॉस चेकिंग करने के बाद गलतियां पकड़ में आ जाती थी। लेकिन अब आज के टाइम में यानी कि 2021 में टैक्स कंप्लायंस इतना ज़्यादा मुश्किल हो गया है, यानी कि अब आप मैनुअल अकाउंट्स तो मेंटेन करना बहुत ही मुश्किल काम हो गया है। इसलिए अब सारा का सारा हंड्रेड परसेंट जो बिजनेस का अकाउंट्स वर्क होता है वो सारा किसी भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर पर मेंटेन करना जरूरी हो गया है। और उसके बावजूद भी एक्सपर्ट अकाउंटेंट से भी कहीं ना कहीं गलतियां हो जाती है कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग करने के बावजूद भी। तो इसलिए आज के इस टफ कंपटीशन में जॉब मिलना तो बहुत पहले भी बहुत मुश्किल का काम है, लेकिन आपको आगे वाले आने वाले इन फ्यूचर्स की अगर हम 2022 की 2023 की अगर बात करें, यानी कि आगे आने वाले सालों की बात करें, तो उसको मद्देनजर देखते हुए आपको अकाउंट्स के फील्ड में किस तरीके की तैयारी रखनी पड़ेगी, यानी कि जब भी आपका अकाउंट्स कोर्स कंप्लीट हो तो आपको जल्दी से जल्दी जॉब मिल जाए, तो आपको किस तरीके यानी कि एडवांस लेवल की तैयारी आपको पहले से ही करके रखनी पड़ेगी, इसके बारे में हम चर्चा करते हैं पॉइंट टू पॉइंट। बात करते हैं भी टैली या बीजी सॉफ्टवेयर सीखने के बावजूद भी जॉब न मिलने का कारण। सबसे पहला दोस्तों कारण ये होता है भी जब भी किसी इंस्टीट्यूट पे जाते हो तो बिना किसी वाउचर की प्रैक्टिस के साथ डायरेक्टली अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को सीखना शुरू कर देना। हालांकि इस मैटर पे मैंने इससे पहले काफ़ी सारे वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, लेकिन आज ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये हमारे चैनल के काफ़ी सारे ऐसे व्यूवर्स की रिक्वेस्ट पर बना रहा हूँ जो उस वक्त हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हुए थे। आज उन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखा हुआ है, तो उन्हीं की रिक्वेस्ट पे मैं वीडियो बना रहा हूँ ताकि उनको जब भी वो अकाउंटिंग कोर्स की वो प्लानिंग करे तो उनके माइंड में क्या-क्या बातें रहनी चाहिए ताकि वो अच्छी तरीके से अकाउंट्स को सीख सके। तो दोस्तों जो पहला रीजन यही होता है भी, क्योंकि देखो जो नया स्टूडेंट होता है उनको अब उन फ्यूचर आगे उसके सामने क्या प्रॉब्लम आएगी उसको इस बात का आज अंदाजा नहीं होता, किसी को भी नहीं होता, मेरे को भी नहीं था। लेकिन आज मैं आपको वो सारी बातें प्रैक्टिकली बताने वाला हूँ, मैं मेरा एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, जो हमारे साथ हुआ था वो आपके साथ ऐसा न हो। क्योंकि जो नया स्टूडेंट आता है उसके माइंड में एक ही बात चलती है भी केवल टैली सीखना है या बीजी सीखना है, और जब जैसे हम 2 या 3 महीने का कोर्स हमारा कंप्लीट हो जाएगा उसके तुरंत बाद हमें जॉब मिल जाएगी। अब उसको इतना तो पता होता है भी जो अकाउंटेंट होते हैं वो टैली या बीजी सॉफ्टवेयर पे अकाउंट वर्क करते हैं, यानी कि उनके माइंड में ये चलता है भी उन्होंने केवल टैली सीखी थी या फिर बीजी सीखी थी और सीखते ही उनको जॉब मिल गई। पहली गलती तो वो ये कर बैठते हैं। सेकंड बात, अब उनको जो मैनुअल अकाउंट्स का जो एक्सपीरियंस होता है वो उनके पास जीरो होता है। अब मान लीजिए आपने टैली सॉफ्टवेयर सीख लिया, 4 या 5 महीनों का आपने कोर्स भी कर लिया, आपने टैली सॉफ्टवेयर के सारे फीचर्स के बारे में आप अपडेट हो, सब फीचर्स के बारे में जानते हो भी कौन सी अकाउंटिंग वाउचर कहाँ होती है, कौन कौन से फीचर्स को इनेबल करना होता है, टैक्स के मैटर को कहाँ से इनेबल करते हैं, ये सब आपको अच्छी तरीके से पता है। लेकिन बात तब आती है जब आपको कोई ओरिजिनल वाउचर दे के और आपसे प्रैक्टिस करवाई जाए, तब आपको प्रॉब्लम आती है।
क्योंकि आपने जो अकाउंट मतलब टैली जो सीखा है वो आपने बुक्स नॉलेज के साथ सीखा है, या फिर जो किसी के बने बनाए रेडीमेड नोट्स है उनको नोट्स के आधार पे जो नोट्स में लिखा हुआ है आपने उन नोट्स को फॉलो किया और जो स्टेप उस नोट्स में बताए गए थे आप उसी के अकॉर्डिंग आप अपने सॉफ्टवेयर में आगे बढ़ते गए बढ़ते गए और अपना कोर्स है जो कंप्लीट कर लिया। लेकिन अब आपको इस बात का अंदाजा यहाँ तक भी नहीं है कि अब आपके सामने जो कोर्स तो कंप्लीट कर लिया, लेकिन अब इन फ्यूचर आपके सामने प्रॉब्लम क्या आएगी, क्या क्या बातें आपसे इंटरव्यू में पूछी जाती है। तो दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट यही रहती है, मैं हमेशा यही रिक्वेस्ट करता हूँ भी जब भी आप किसी भी इंस्टीट्यूट पे जाओ, कहीं पे भी सीखो, आप कोई भी इंस्टीट्यूट चाहे आप ज्वाइन करो, तो आप डायरेक्टली कोई भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर सीखने की शुरुआत पहले दिन से ना करें। आपको प्रॉपरली मैनुअल अकाउंट सीखना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि जब तक आपको डेबिट के बेसिक रूल, क्रेडिट के बेसिक रूल, अकाउंट्स के गोल्डन रूल्स के अगर बारे में अगर आपको ये प्रॉपरली सही तरीके से नहीं पता होगा तो आप अकाउंटिंग अच्छी तरीके से मेंटेन नहीं कर पाओगे। अगर आपने केवल टैली सॉफ्टवेयर का ही नॉलेज है तो इसका मतलब आज एक आप एक एक कंप्यूटर ऑपरेटर हो, न कि अकाउंटेंट हो। ठीक है, आपको अगर अकाउंट्स में एक्सपर्ट होना है तो आपको अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर से पहले अकाउंट्स का जो मैनुअल बेस है वो आपका स्ट्रोंग होना जरूरी है। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, क्योंकि जब भी आप इंटरव्यू में जाते हो, अब मान लीजिए अब वहां पर आपको ये बात पूछ ली भी एच एस एन कोड क्या होता है। अब आपको ये तो पता है भी टैली सॉफ्टवेयर में स्टॉक आइटम में एच एस एन कोड कहाँ से हम डाल सकते हैं, लेकिन एच एस एन कोड के बारे में नहीं पता भी एच एस एन कोड क्यों कंपलसरी है। अब आपसे जब जीएसटी के अंदर आप रजिस्ट्रेशन करते हो, टैली सॉफ्टवेयर में हम जाते हैं, जैसे हम F11 पर हम गए और हमने जीएसटी एक्टिवेट किया और उसके बाद में अब मान लीजिए स्टेट वगैरह आ गए। अब जैसे ये कोई रजिस्ट्रेशन टाइप यहाँ पर पूछता है और उसके बाद में अगर आपसे ये बात पूछ लीजिए भी कंपोजिशन और रेगुलर में डिफरेंस क्या है, ये दो ऑप्शन जो दिए गए हैं इसका पीछे रीजन क्या है, तो आपके इनके बारे में आपको अच्छी तरीके से पता होना चाहिए भी रेगुलर का मतलब क्या होता है, कंपोजिशन का मतलब क्या होता है। अब उसके बाद में जब आगे हम जाते हैं जीएसटी रिटर्न पर हम जाते हैं, तो जीएसटी रिटर्न पर हम जाते हैं तो दो ऑप्शन हमारे पास यहाँ पर मिलते हैं, मंथली और एक क्वार्टरली। तो आपके बारे में ये आपसे ये पूछा जा सकता है कि ये मंथली क्यों दिया हुआ है और क्वार्टरली क्यों दिया हुआ है, क्वार्टरली किसके लिए होता है, मंथली किसके लिए होता है। इसी तरीके से अब आपसे कोई टीडीएस के बारे में पूछ ले, अब आपको ये तो पता है कि टैली सॉफ्टवेयर में या बीजी सॉफ्टवेयर में टीडीएस को हम एप्लीकेबल कहाँ से करते हैं, लेकिन टीडीएस कहाँ एप्लीकेबल होता है, कौन सी कंपनी पे लागू होता है, इसके पीछे रूल क्या है, वो आपको नहीं पता, तो आप रिजेक्ट हो जाते हो। तो यानी कहने का मतलब आपको अप टू डेट रहना पड़ेगा टैक्स कंप्लायंस के साथ में। बहुत सारी फैसिलिटी है, आप चाहे तो मतलब गूगल का सहारा ले सकते हो, यूट्यूब का सहारा ले सकते हो, इसलिए आप कोई मैगनीज आप अपनी बुक करवा सकते हो, उसके थ्रू आप इनको रीड कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे डेली की डेली जो भी अपडेशन होती है लास्ट मंथ की वो नेक्स्ट मंथ की मैगनीज में आ जाती है। तो आपको टैक्स कंप्लायंस के साथ अपडेट रहना पड़ेगा। अकाउंट के जो बेसिक है वो आपके सेम ही रहेंगे और आप चाहे किसी कंपनी में जॉब कर लेना। तो आपको अब टैली सॉफ्टवेयर और बीजी सॉफ्टवेयर के साथ साथ आपको एडवांस माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का भी नॉलेज होना बहुत ही कंपलसरी है, क्योंकि दिमाग में ये बात चलती है भाई टैली सॉफ्टवेयर सीखना है तो टैली सॉफ्टवेयर के सीखने के साथ साथ आपको एक्सेल का नॉलेज भी होना जरूरी है, क्योंकि अब जब भी आप जाओगे तो आपको बेसिक कंप्यूटर का नॉलेज होना जरूरी है और बेसिक कंप्यूटर में आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का नॉलेज होना बहुत ही जरूरी है। तो अब खाली टैली सॉफ्टवेयर के फीचर्स के बारे में जानना या जल्दबाजी के अंदर अब आपसे काफ़ी सारे फीचर्स यहाँ पे इस जीएसटी से संबंधित यहाँ पर दिए गए हैं, लेकिन अगर आपको ये बात बोल दी जाए कि आप प्रोवाइड यूएटी या बॉन्ड डिटेल्स का मतलब क्या होता है, आप इसको यस करेंगे तो क्या फायदा है, नो करेंगे तो क्या बेनिफिट है। आपने बुक्स में देख के तो इनको नोट्स कर दिया, लेकिन इसका पीछे प्रैक्टिकल रीजन इसका क्या है। अब जीएसटी जो क्लासिफिकेशन है, अब इसका पीछे क्या रीजन हो सकता है, परचेज फ्रॉम अनरजिस्टर्ड डीलर क्या होता है, रजिस्टर्ड डीलर क्या होता है, आपको इनका जो टैक्स कंप्लायंस होता है इनके बारे में आपको बेसिक जानकारियां होनी जरूरी है। अब टीडीएस कब एप्लीकेबल होगा, क्योंकि अगर आप टैक्स कंप्लायंस के साथ अपडेट नहीं रहेंगे तो हो सकता है आप उस कंपनी की जो अकाउंटिंग है वो प्रॉपरली सही तरीके से मेंटेन ना कर पाओ, क्योंकि आज के टाइम में हर बिजनेसमैन यही चाहते हैं कि उसको जो अकाउंटेंट मिले वो उसको अकाउंटिंग के साथ साथ थोड़ा बहुत टैक्सेशन का भी ज्ञान हो। टैक्सेशन का मतलब अब यहाँ पर जो टैक्स कंप्लायंस जो लागू होते हैं, जैसे कि जीएसटी है, जीएसटी का मतलब क्या होगा, टीडीएस क्या है, टीसीएस क्या है, इसको इनेबल करना है या नहीं करना, हमारी ये फीचर्स हमारी कंपनी पे लागू होते हैं या नहीं होते, क्योंकि आपने सारे जो फीचर्स जो सीखे हैं ये कोई जरूरी नहीं है वो सारे के सारे फीचर्स हर कंपनी पे लागू हो। अब मान लीजिए आप कोई ऐसी कंपनी है वहाँ पर जीएसटी या टीडीएस या टीसीएस लागू नहीं होता, तो आपको ये जरूरी नहीं है भी आपको टीडीएस या टीसीएस जानकारी होना जरूरी है, लेकिन आपको उस कंपनी पे एप्लीकेबल करना है कि नहीं करना ये आपको पता होना जरूरी है, कौन सी कंपनी पे होना है कौन सी पे नहीं होना। तो इसलिए जो शुरुआत में आप जो गलतियां कर बैठते हो केवल डायरेक्टली सॉफ्टवेयर सीखने की, यही गलती आज आपको लास्ट में जाके नुकसान करती है, क्योंकि अब आपको टैली सॉफ्टवेयर के बारे में तो पूछ लिया जाता है, लेकिन आपसे वाउचर की एंट्री करवा के भी पूछी जाती है, जर्नल एंट्री भी पूछी जा सकती है, कुछ भी पूछा जा सकता है अकाउंटिंग से रिलेटेड, तब आपको प्रॉब्लम आती है, तब आपको यो फील होता है यार हमने अच्छा सा अच्छा पैसा भी खर्च कर दिया, चार महीने पाँच महीने में टाइम भी लगा दिया, लेकिन उसके बावजूद भी हमें जॉब नहीं मिली, तो हमारे उस कोर्स करने का फायदा क्या हुआ। तो फायदा आपको तभी मिलेगा अगर आप सही गाइडेंस के अंदर, और आपको ये भी पता होना चाहिए भी जिस इंस्टीट्यूट पे आपने ज्वाइन किया है टैली सीखने के लिए, बीजी सॉफ्टवेयर सीखने के लिए या अकाउंट्स का कोई भी कोर्स सीखने के लिए, तो जो आपका ट्यूटर है उनको अकाउंट से रिलेटेड कितना अच्छा नॉलेज है, सबसे पहले आपको बात यही पकड़नी है। क्योंकि जिस ट्यूटर को अकाउंट्स का खुद को नॉलेज नहीं है वो खुद ही आपको बुक्स की गाइडेंस के अनुसार आपको रीड करा रहा है, तो इसका मतलब आपको इन फ्यूचर प्रॉब्लम आएगी आएगी, ये हंड्रेड परसेंट तय है। तो इसलिए आपको सबसे पहले तो ये बात ही पता कर लेनी है भी इंस्टीट्यूट में जो ट्यूटर है उसको खुद को कितना एक्सपीरियंस है। जो एक्सपीरियंस वाला जो ट्यूटर होगा, जो आपको पढ़ाने वाला होगा, वो आपको सही गाइडेंस के अकॉर्डिंग ही आपको टीचिंग करवाएगा।
अगर आपने कोई इंस्टीट्यूट में अच्छा इंस्टीट्यूट तो चुन लिया लेकिन वहाँ पर ट्यूटर अच्छे नहीं है, तो अब आपका जो टाइम और जो पैसा है वो सारा का सारा वेस्ट हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये हो गया भी आपको अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर सीखने से पहले अकाउंट्स का मैनुअल बेस आपको मजबूत करना पड़ेगा, टैक्स कंप्लायंस के साथ आपको अप टू डेट रहना पड़ेगा भी आज के टाइम में जो टीडीएस है वो क्या अपडेशन चल रही है, जीएसटी की क्या अपडेशन है। क्योंकि जो पहले क्या होता था, जो जीएसटी मतलब जो वेट के टाइम में जो भी टैक्स के कंप्लायंस आते थे, चाहे वो इनकम टैक्स के चाहे वो वेट के, वो नए फाइनेंशियल ईयर से ही शुरुआत होती थी। लेकिन अब आप जीएसटी देख रहे हो, अब जीएसटी में मंथली रिटर्न्स फाइलिंग करनी पड़ती है, हर मंथ कोई ना कोई जो जीएसटी के जो नई सेक्शन है नया रूल लागू हो जाता है, कोई ना कोई इनकम टैक्स का नया रूल लागू हो जाता है, किसी भी मंथ में लागू हो सकता है। तो उसके पीछे लॉजिक क्या है, जो मतलब टैक्स जो कंप्लायंस है जो हमारे पे लागू हो रहे हैं वो हमारी वाली कंपनी पे लागू हो रहे हैं नहीं हो रहे हो रहे हैं तो हमें क्या ध्यान में रखना है, उससे बचने के लिए क्या तरीका है, उसे फॉलो करने का क्या तरीका है, फॉलो करेंगे तो हमें नेक्स्ट मंथ में किन किन बातों का ध्यान में रखना है। तो ये सारी बातें आपको बेसिक पता होनी बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इंटरव्यूअर आपसे ये बात जानेगा भी आप इनके बारे में कितना अच्छा नॉलेज रखते हो। अब टेली बीजी तो हर कोई सीखा फिर है, हर दूसरा आदमी टेली सॉफ्टवेयर सीख रखी है, बीजी सॉफ्टवेयर सीख रखी है, लेकिन जॉब सभी को नहीं मिलेगी। जॉब उन्हीं लोगों को मिलेगी जिन लोगों ने मेहनत करी है अकाउंट्स कोर्स को सीखने में, अच्छी प्रैक्टिस उन्होंने करी है, तब जाके उनको जॉब मिलेगी। क्योंकि आज के टाइम में बहुत इतना टफ कंपटीशन है जॉब के लिए, तो आपको अच्छी खासी मेहनत करनी पड़ेगी। केवल आप ये माइंड से निकाल दीजिए भी आपको टेली सॉफ्टवेयर या बीजी सॉफ्टवेयर सीखते ही जॉब मिल जाएगी, इसको तो बिल्कुल ही आप माइंड से निकाल दीजिए। आपको अकाउंट्स का बेस मजबूत होना चाहिए, टैक्स कंप्लायंस आपके जो नॉलेज है उनका बेसिक नॉलेज। अब मैं ये नहीं कह रहा अभी आपको डीपली नॉलेज होना चाहिए, डीपली नॉलेज तो बहुत ही कम लोगों को होता है, लेकिन आपको शुरुआत में बेसिक जानकारी है जीएसटी, टीडीएस है, टीसीएस है, इनके बारे में होना जरूरी है भी क्या टीडीएस होता है, क्या टीडीएस होता है, क्या जीएसटी होता है, किस पे एप्लीकेबल होता है, रेगुलर डीलर क्या होता है, कंपोजिशन डीलर क्या होता है, इनके बारे में आपको अच्छी जानकारी होनी जरूरी है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे आपके उन क्वेरीज का जवाब देने के लिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।